हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वाटर प्रूफिंग के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले हमने क्या करना है, वाटर प्रूफिंग छत पे अगर हम करते हैं ऊपर छत के ऊपर, तो सबसे पहले तार के ब्रश से सफाई करनी है अच्छी तरह से। उसके बाद उसको झाड़ू के साथ साफ़ करना है, तार के ब्रश से अच्छी तरह साफ़ करके फिर उसके बाद झाड़ू के साथ साफ़ करना है दोस्तों, जो इसकी मिट्टी सिट्टी सारी रेता जो जमा वो निकल जाए। उसके बाद क्या करना है, आपने एक पानी का पाइप लेना है और पूरी छत धो देनी है आपने। पूरी छत धोने के बाद में जो आप देख रहे हो स्मार्ट केयर लिखा हुआ है इस पर, इसका नाम है हाइब्रिड सीलेंट। ये आपने देखा होगा कि सिलिकॉन की तरह है ये, और इसमें सिलिकॉन की तरह ही निकलता है। तो इसमें ये हमारे एक गन है, इसको गन बोलते हैं, मार्केट में आपको मिल जाएगी। आप सिलिकॉन वाली गन बोल दोगे तो आपको ये गन मिल जाएगी। ये इसके अंदर इस तरह से फिट होती है और पीछे से इसका ये जो हमारा गन का जो घोड़ा होता है, इसको दबाते चले जाओ, निकालता चले जाता है आगे को। पर दोस्तों इसे लगा, इससे कहाँ यूज करना है वो मैं बता देता हूँ। जहाँ पे हमारी बड़ी बड़ी तरेड़ें हैं छत के अंदर, वहाँ पे इसको अच्छी तरह से भर देना है और उसको पहले अच्छी तरह से साफ़ करना है, तरेड़ों को निकालना है। निकालने के बाद आधा इंच थोड़ा थोड़ा तोड़कर उसको निकालना है, उसके बाद ही आपने भरना है। जैसे कि देखो ये मैंने भरा है, ग्रे कलर का है ये हाइब्रिड सीलेंट। तो इस तरह से भरा जाएगा जैसे तेड़े दिख रही हैं आपको भरो भी। अब इसके अंदर पानी का भी लीकेज नहीं होगा। उसके बाद जब आपका धुलाई फर्श की सफाई हो गई तार के ब्रश से और उसको धो दिया हमने पानी से, उसके बाद आपने हाइब्रिड सीलेंट भी भर दिया। उसके बाद आपने दोस्तों कोटिंग चालू कर देनी है। जिस तरह से ये कोट लग रहा है ऐसे आपने कोट चालू कर देना है। दोस्तों ये जो है हमारा damp proof है, स्मार्ट केयर damp proof. तो ये damp proof के ही नाम से जाना जाता है। आप दुकान पर अगर आप जाओगे तो आप उनसे वाटर प्रूफिंग के बारे में damp proof बोल दो तो वो आपको दे देंगे। इसकी कीमत दोस्तों चवालीस से पैंतालीस सौ रुपये तक की होती है। तो पहला जो कोट हम लगाते हैं ये देखो दोस्तों, इस पर लिख भी रहा है कि स्मार्ट केयर damp proof बाल्टी पे, और ये damp proof ही है हमारा स्मार्ट केयर का, बहुत अच्छा है, एशियन का है, एशियन कंपनी से मिलता है। और आप दुकान पर जाओगे तो आपको ये मिल जाएगा। और इसका लगाने का तरीका मैं बता देता हूँ। पहले कोट में आपने, अगर आपका ये 20 लीटर damp proof की एक बाल्टी है, 20 लीटर है, तो आपने इसमें पानी कितना डालना है वो मैं आपको बता देता हूँ। 20 लीटर की बाल्टी में 7 से 8 लीटर आपने पानी डालना है पहले कोट में। 7 से 8 लीटर, 20 लीटर बाल्टी में 7 से 8 लीटर पानी डाल देना और उसके बाद आपने कोटिंग चालू कर देनी है। फिर जब आप दूसरा कोट लगाओगे तो आपने प्योर माल का लगाना है, उसके अंदर आपने कोई पानी नहीं डालना है, बिना पानी के आपने दूसरा कोट लगा देना है। दूसरे कोट में कोई पानी नहीं पड़ेगा। फिर आपका तीसरा कोट आएगा, तीसरे कोट में भी आपने कोई पानी नहीं डालना है। तीसरा कोट भी आपने बिना पानी के ही कोट मार देना है। और आप कस्टमर आपको अगर बोलता है, जिस तरह से मैंने आपको बताया उस तरह से आप अपने कस्टमर को 5 साल की गारंटी भी दे सकते हैं। जैसे जैसे मैंने बोला वैसे वैसे इसको करना, तो आप कस्टमर को 5 साल की गारंटी दे सकते हैं। पहले कोट में दोबारा सुन लो दोस्तों, पहले कोट में 7 से 8 लीटर पानी आप इसमें डाल सकते हो 20 लीटर की बाल्टी में। दूसरे कोट में कोई पानी नहीं पड़ेगा आपका, जैसा निकलेगा माल वैसे ही मारना पड़ेगा ब्रश से। तीसरे कोट में भी वैसे ही मारना पड़ेगा, जैसा माल होगा वैसे ही आपको कोट मारना पड़ेगा। और 5 साल की आप गारंटी कस्टमर को दे सकते हो अपनी तरफ से। अगर आपको ये वीडियो कैसी लगी और किस तरह की लगी तो मेरे को आप कमेंट में बता सकते हो। और आपकी समझ में अगर नहीं आए तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में और उस टाइटल में मैं अपना नंबर दे दूँगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।